हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के YouTube के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले MCB, MCCB, MPCB, RCCB और RCBO, ये सभी के बीच में डिफरेंस। ये एक electrical switchs है, अलग अलग प्रकार की और अलग अलग चीज़ों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो हम लोग सबसे पहले सीखेंगे कि भाई ये सब है क्या, कहाँ पे इस्तेमाल होता है, इनका मेन मकसद क्या है, इसका इस्तेमाल करने का मकसद क्या है, ये सब चीज़ों को इस वीडियो में एकदम बहुत ही डिटेल में सीखने वाले हैं। याद रखिए कि वीडियो अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ में Share करना ज़रूर मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले MCB। MCB का मतलब होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ये दिखने में कुछ इस प्रकार से नज़र आ रहा है, ये काफ़ी बड़ा है, इसमें चार पोल्स ऐसा सिंगल भी आता है, ड्यूअल भी आता है, ट्रिपल भी आता है, चार भी आता है, दस का भी सेट आता है, डिपेंड जैसा आपको चाहिए वैसा मार्केट में अवेलेबल रहता है। इसका जो मेन काम जो रहता है, इसका मेन मकसद रहता है इसका इस्तेमाल करने का, आमतौर पे आजकल ये घरों में जो नए नए बिल्डिंग्स बनते हैं उसमें हमें बिल्डर ही प्रोवाइड कर लेता है, बराबर, और आमतौर पे हर घरों में लग ही जाता है ये। इसका रीज़न क्या है, इसका मेन मकसद है ये overload से हमें प्रोटेक्ट करता है, साथ ही साथ short circuit से प्रोटेक्शन करता है। overload को मैं पहले एक्सप्लेन करूँ तो मान लो कि आपके घर में एक नॉर्मल मोटर है जो 10 एम्पियर का सप्लाई ले रहा है, कुछ प्रॉब्लम हो गया, मोटर ने बहुत ज़्यादा करंट लेना चालू कर दिया तो ट्रिप हो जाएगा। या कभी-कभी समझो आपने गीज़र वगैरह कुछ लगाया हुआ, गीज़र आमतौर पे 5 एम्पियर 6 एम्पियर का करंट ले रहा है और अचानक से गीज़र में कुछ दिक्कत हो गई, अचानक से 10-15 एम्पियर लेना चालू कर दिया, तो उस समय ये आपको प्रोटेक्ट करेगा या आपके लोड को प्रोटेक्शन करने का काम हो जाएगा, ये ट्रिप हो जाएगा। समझ में overload का मतलब। और short circuit का मतलब क्या होता है, मान लो फेज वायर है और न्यूट्रल वायर है, वो कहीं ना कहीं समझो कोई कंपोनेंट खराब हो गया। अभी जैसे दिवाली गई, दिवाली में आपने लाइटिंग्स वगैरह लगाई थी, तो बहुत सारे घरों में ना ये बिजली का सप्लाई उस टाइम पे लाइटिंग लगाने पर ही बंद हो जाता है। इसका रीज़न है कि कहीं पे फेज और न्यूट्रल कहीं ना कहीं टच हो गया रहेगा या शॉर्ट हो गया रहेगा, करेक्ट। तो उस समय आपके घरों को प्रोटेक्ट करने के लिए MCB काम करता है। समझ में आया short circuit का मतलब क्या है और overload का प्रोटेक्शन का मतलब क्या है। तो ये जो प्रोटेक्शन करने का काम करता है MCB, ठीक है। MCB जो रहता है ये काम करने का जो तरीका रहता है कुछ इस प्रकार से। ये देखिए इनपुट करंट आ रहा है, ये इनपुट करंट जाएगा इस कॉइल के अंदर से, समझो ऑन किया इसको, सप्लाई को ऑन किया तो इनपुट में से सप्लाई जाएगा और ये आउट, यहाँ पे आउटपुट हमें बाहर मिलेगा, करेक्ट। यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये कॉइल है, इसको मैग्नेटिक कॉइल भी आप बोल सकते हैं। ये जो हमेशा करंट को टेस्ट करते रहता है, इसकी जितनी कैपेसिटी है उतना ही करंट को आगे भेजेगा, कुछ भी दिक्कत हुई तो अचानक से ऑफ हो जाएगा। तो यही उसका मकसद है, यही उसका काम करने का तरीका है। overload या short circuit हो गया तो इस तरीके से वो काम करेगा। दूसरी चीज हम लोग देखेंगे MCCB, यानी कि modulated case circuit breaker. Basically दिखने में MCB के जैसा ही है लेकिन उससे बहुत बड़ा दिख रहा है हमें। क्यों? इसका रीज़न है ये इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए होता है। मतलब जो MCB रहता है वो आमतौर पे हमारे घरों वगैरह में इस्तेमाल आसानी से हो जाता है।
लेकिन जहाँ पे फैक्ट्रीज है, कंपनीज है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोड का यूज़ है, करंट सप्लाई जो बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे MCCB का यूज़ होता है। ये बेसिकली हैवी ड्यूटी रहता है। इसमें खुद का एक माइक्रो कंट्रोलर रहता है, इसको हम लोग सेट कर सकते हैं कि कितना एम्पेयर का सप्लाई चाहिए, क्या है क्या नहीं, बहुत सारी चीज़ें इसमें, बहुत सारे सेटिंग्स है जो इसको हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेसिकली आप इस तरह से समझ सकते हैं कि MCB का बड़ा भाई यानी कि MCCB है, जो बड़े लोड पे काम करता है आमतौर पे। क्लियर है? ये दो चीज़ें क्लियर है? ओके, अभी तीसरी चीज़ हम लोग देखते हैं वो है MPCB। MPCB है motor protection circuit breaker. Basically motor protection है ना कि मोटर को प्रोटेक्ट करने के लिए सर्किट ब्रेकर है। यहाँ पे डायग्राम देख लीजिए, ये मोटर जैसे ही मैं ऑन करता हूँ तो बहुत ज़्यादा सप्लाई लेगा, करेक्ट। अभी आमतौर पे जो थ्री फेज की मोटर है, अगर मैं इसको ऑन करूंगा ना तो समझो 10 एम्पियर की मोटर है, स्टार्टिंग करंट उसका 15 एम्पियर जाएगा, फिर धीरे धीरे वो 10 एम्पियर तक आ जाएगा, लेकिन स्टार्ट होने के लिए उसको ज़्यादा सप्लाई चाहिए रहता है। तो तभी हमारा MCB अगर मैं लगा दूं तो क्या हो जाएगा, ट्रिप हो जाएगा। उसको बचाने के लिए या उससे निकालने के लिए, मोटर को चलाने के लिए MPCB का यूज होता है। समझ में आया? मोटर के लिए कौन सा यूज करते हैं? MPCB, motor protection circuit breaker. ये दिखने में कुछ इस प्रकार से रहता है। यहाँ पे क्या होता है, हम लोग ये नॉब जो है ना, यहाँ से हमारा एमपीएस सेट भी कर सकते हैं। मान लो ये नॉब का क्या काम है मैं आपको बता दूं कि जैसे आपको मालूम है कि 10 एम्पियर का सप्लाई ले रहा है, लेकिन स्टार्टिंग करंट उसका 12 या 13 एम्पियर है, तो यहाँ पे 12-13 एम्पियर रख दो, तो ये कुछ सेकंड तक 12-13 एम्पियर तक वो हैंडल कर लेगा। उसके बाद भी अगर 12-13 एम्पियर ले रहा है तो ये ट्रिप होगा। समझ में आ रही बात? तो मोटर से प्रोटेक्शन, मोटर को प्रोटेक्ट करने के लिए बेसिकली ये जो है MPCB यूज होता है। इसके अलावा और एक बहुत ही महत्वपूर्ण काम भी है, क्या? तो अगर तीन फेज की मोटर है, उसमें से एक फेज लूज हो गया या फेजों में ये जो तीनों फेज है उसमें इनबैलेंसिंग हो गया, तभी भी ये मोटर को प्रोटेक्ट करता है। तो काफी हद तक मोटर को डैमेज होने से यानी कि overcurrent से बचाने का जो काम करता है वो हमारा MPCB करता है, जो MCB नहीं कर सकता है या MCCB भी नहीं कर सकता। ये केवल और केवल MPCB, यानी जहां पे मोटर का यूज करना है तो वहां पे MPCB यूज होता है। समझ में आई बात? इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वो RCCB। लेकिन इसके पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में कई सारे कोर्सेज चालू कर दिए, mobile repairing, laptop repairing, electronics, electrical, home appliances repairing, computer hardware, software, काफ़ी सारे कोर्सेज है। ये सब कोर्सेज करने के लिए गूगल प्ले स्टोर पे आपको खाली PlusPointTraining नाम का ऐप सर्च करना है। ये डाउनलोड करने के बाद, इंस्टॉल करने के बाद आप ओपन करोगे तो वहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको नज़र आएगी, जिसमें स्टोर सेक्शन पे क्लिक करने के बाद आपको सभी कोर्सेज हम लोग जो प्रोवाइड करते हो आपको नज़र आएंगे, व्यू ऑल करने पर नज़र आएंगे। जो कोर्स करना है उस पर क्लिक करने के बाद उसकी सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन फीस के रिलेटेड आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप कंटेंट पे क्लिक करोगे तो उसके अंदर हम लोग क्या-क्या चीज़ें सिखाते हैं वो भी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा।
ये ऐप के ज़रिए आप मुझसे डायरेक्टली बातचीत भी कर सकते हो। अधिक जानकारी चाहिए Online Courses के रिलेटेड तो ये मेरा WhatsApp नंबर है जिस पे मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं आपको Online Courses के रिलेटेड पूरी जानकारी प्रोवाइड करवा दूंगा। तो शुरुआत करते हैं RCCB से। RCCB जो है वो रेसिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर या उसको आरसीडी के नाम से भी पहचाना जाता है, रेसिडुअल करंट डिवाइस ऐसे भी बोला जाता है। ये दिखने में कुछ इस प्रकार से रहता है। ये बेसिकली थ्री फेज का है और न्यूट्रल यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। तो इसका जो इस्तेमाल होता है वो बेसिकली एक तरीके से बोलेंगे तो रेसिडेंशियल यूज रहता है, यानी कि हमारे घरों में यूज होता है और इलेक्ट्रिक शॉक से प्रोटेक्शन करने के लिए यूज होता है। इलेक्ट्रिक शॉक से कैसे प्रोटेक्शन होगा? मान लो कि आपने घर पे एक समझो गीजर लगाया या समझो टोस्टर लगाया, जो ब्रेड टोस्ट करता ना वो टोस्टर लगाया, और आपने गलती से उस टोस्टर को छू लिया या उधर समझो टोस्टर में कुछ दिक्कत हुई और उसने अर्थिंग पे करंट डाल दिया, तो उस समय ये RCCB प्रोटेक्शन करेगा। चलो डायग्राम में दिखा देता हूँ। मान लो ये RCCB है, ये क्या देखता है, जो फेज जो करंट अंदर जा रहा है सर्किट में, लोड पे जा रहा है, वो चेक करेगा और न्यूट्रल से कितना करंट आ रहा है वो चेक करेगा। समझ में आ रही बात? अगर इन दोनों के बीच में उसको डिफरेंस नजर आया तो ट्रिप हो जाएगा। डिफरेंस क्यों नजर आएगा? मान लो कि फेज में आपने गलती से हाथ लगा दिया तो करंट जो है आपकी बॉडी से जाना चालू हो जाएगा, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए खुद को ट्रिप करेगा। यानी जहां पे यहाँ पे इनबैलेंस हुआ खुद को ट्रिप कर लेगा। कभी कभी ऐसा होता है कि यहाँ पे जो लोड है वो अपना फेस और न्यूट्रल परफेक्ट चल रहा था, अचानक से उसने अर्थिंग पे करंट डाल दिया। यहाँ पे देखो अर्थिंग पे करंट आ गया, जैसे अर्थिंग पे आ गया तो ये ओपन हो जाएगा सर्किट प्रोटेक्ट करने के लिए। यानी कि जहां पे एक्स्ट्रा सप्लाई ना जाए या करंट के लॉसेस को बचाना है वहां पे हम लोग RCCB का प्रयोग करते हैं। ये बेसिकली, लेकिन इसकी एक ही दिक्कत है, इसमें overload और सर्किट प्रोटेक्शन यानी कि short circuit protection नहीं है। समझ में आई बात? ये क्या करता है, इलेक्ट्रिक शॉक से जरूर प्रोटेक्ट करता है, लेकिन overload प्रोटेक्शन नहीं है, यानी कि बहुत ज्यादा करंट जा रहा है तो उसको प्रोटेक्ट नहीं करेगा, या short circuit हो गया कोई सर्किट में तो ये उसको प्रोटेक्ट नहीं करेगा। इसी वजह से हम लोग इसको घरों में MCB के साथ में लगाते हैं। हमारे घरों में जो एनर्जी मीटर रहता है वो आता है यहाँ पे MCB में, MCB से जाता है RCCB और RCB से जाता है लोड में, क्योंकि ये जो है वो शॉक से प्रोटेक्शन करेगा और ये overload और हमारा short circuit से प्रोटेक्शन है, इसलिए दोनों लगाने पड़ते हैं। समझ में आ रही बात? इसका जो सॉल्यूशन है वो है ये, ये RCBO जो है वो इसी का सॉल्यूशन है। वहां पे दो दो चीजें लगाने की आपको जरूरत नहीं है, यहाँ पे दो दो चीजें लगाने की जरूरत पड़ी ना, यहाँ पे RCBO अगर लगा देंगे तो एक ही सर्किट में आपका काम हो जाएगा। कैसे? तो बेसिकली RCBO जो है उसमें RCCB यानी कि हमारा जो इलेक्ट्रिक शॉक से प्रोटेक्शन का जो है, अर्थिंग शॉक या फेस जो न्यूट्रल अलग अलग या टच हो गया तो उससे प्रोटेक्शन तो करता ही है, साथ ही साथ ये overload और short circuit ये दोनों से प्रोटेक्ट करता है। समझ में आ रही बात? यानी कि जो हैवी लोड वगैरह रहेगा, जहां पे अगर कुछ short circuit हो गया या overload चला गया तो वहाँ पे भी ये प्रोटेक्शन करेगा। साथ ही साथ इलेक्ट्रिक शॉक अगर लग जाएगा तो भी ये प्रोटेक्ट करेगा, यानी कि दोनों जगह पे काम कर लेता है। यानी कि आपको MCB या RCCB ये दोनों अलग अलग लगाने की जरूरत नहीं, आप खाली RCBO लगा तो आपका काम हो जाएगा। ये दोनों के गुणधर्म इसके अंदर है, तो यही उसकी खासियत है। तो दोस्तों ये था हमारा इन सभी के बीच में डिफरेंस, RCCB, R MCCB या RCBO या MPCB, ये सभी के बीच में डिफरेंस मैंने बताने की कोशिश की। अगर आपको Online Courses की डिटेल चाहिए, Online Courses करना है, बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज है दोस्तों, तो ये मेरा WhatsApp नंबर है, इसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए। दोस्तों मेरे वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो लाइक और Share करना ना भूलिए अपने दोस्तों के साथ में। कमेंट में ज़रूर लिखिए कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.